Tata Punch इलेक्ट्रिक को लेकर एक बड़े ही कमाल की न्यूज अपडेट बाहर निकलकर आई है, जहां टाटा पंच इलेक्ट्रिक को भारत एनकैप में क्रैश टेस्ट के लिए 5 स्टार Safety Rating हासिल हुई है। Tata Punch EV ने इस टेस्ट में एडल्ट और चाइल्ड दोनों के लिए 5 स्टार Safety Rating प्राप्त की है और इस तरह से ये Tata मोटर्स के लिए भारत में तैयार 5 स्टार Safety Rating वाली कारों की लिस्ट में शामिल हो गई है। यहाँ पर आपको बता दूं कि इस इलेक्ट्रिक एसयूवी का क्रैश टेस्ट अप्रैल 2024 में किया गया था और जून के महीने में भारत एनकैप ने इसका रिजल्ट सार्वजनिक कर दिया है और उम्मीद है कि इस क्रैश टेस्ट की रिपोर्ट के बाद पंच ईवी की सेल्स में एक जबरदस्त उछाल देखने को मिलेगा। वहीं इससे पहले भारत एनकैप में Tata हैरियर, Tata सफारी और टाटा नेक्सॉन ईवी को भी 5 स्टार रेटिंग मिल चुकी है। चलिए अब बात करते हैं Tata Punch EV की Bharat NCAP crash test report के ऊपर। तो भारत एनकैप क्रैश टेस्ट में पंच ईवी ने एडल्ट ऑक्यूपेंसी प्रोटेक्शन के लिए 32 में से 31.46 पॉइंट्स हासिल किए हैं, जहां इसे frontal offset deformable barrier test में 16 में से 14.26 पॉइंट्स और side movable deformable barrier test में 16 में से 15.6 पॉइंट्स मिले हैं। वहीं दूसरी तरफ चाइल्ड ऑक्यूपेंसी प्रोटेक्शन टेस्ट के लिए इसे 49 पॉइंट्स में से 45 पॉइंट्स मिले हैं, जहां इसमें डायनामिक टेस्टिंग में इसे 24 में से 23.95 points, child seat resistant segment में 12 में से 12 पॉइंट्स और व्हीकल असिस्टेंट में 13 में से 9 पॉइंट्स हासिल किए हैं। बात करूं इसमें मिलने वाले Safety Features की, जिस गाड़ी का क्रैश टेस्ट में यूज किया गया है तो इसमें 6 एयरबैग्स, एबीएस और ईएससी, सभी सीट्स के लिए 3 पॉइंट सीट बेल्ट और आइसोफिक्स माउंट जैसे फीचर स्टैंडर्ड तौर पर दिए गए हैं। बात करूं Tata Punch EV के Design Features और स्पेसिफिकेशंस की, तो Tata Punch EV के Design में कई एलिमेंट्स को नेक्सॉन ईवी से लिया गया है, जैसे कि इसमें नेक्सॉन फेसलिफ्ट की तरह एलईडी लाइट बार जो एक समान बम्पर और ग्रिल Design से प्रेरित है। वहीं इसके फ्रंट बम्पर में integrated split LED headlights, vertical tracks के साथ एक रीडिजाइन किया गया लोअर बम्पर और एक सिल्वर फॉक्स स्किड प्लेट शामिल हैं। वहीं पीछे की तरफ पंच ईवी में अपनी आईसीई मॉडल की तरह ही टेल लाइट्स का Design देखने को मिलता है, जिसमें बाई आकार की ब्रेक लाइट, रूफ पर लगे स्पॉइलर और एक बम्पर Design शामिल है। बात करूं इसके साइड प्रोफाइल की, तो इसमें अब 16 इंच के डायमंड कट Alloy Wheels और सभी व्हील्स पर डिस्क ब्रेक शामिल हैं। बात करूं इसके स्पेसिफिकेशंस की, तो पंच ईवी को कंपनी ने अपने new dedicated active dot EV pure platform पर तैयार किया गया है, जिसे कंपनी एक्टिव प्लेटफॉर्म भी कहती है। वहीं कंपनी ने Tata Punch EV को दो Battery Pack options में ग्राहकों को ऑफर किया है, जिसमें 25 किलोवाट आवर और 35 किलोवाट आवर Battery Pack शामिल हैं। साथ ही इसमें 7.2 किलोवाट फास्ट होम चार्जर और 3.3 किलोवाट बॉल बॉक्स चार्जर शामिल हैं। बात करूं इन बैटरी से इसमें मिलने वाली Range की तो 25 किलोवाट आवर Battery Pack की सर्टिफाइड Range 315 किलोमीटर जबकि 35 किलोमीटर आवर Battery Pack की सर्टिफाइड Range 421 किलोमीटर है। इसके अलावा इसके बोनेट के नीचे इसमें 14 लीटर का फ्रंक मिल जाता है। वहीं पंच ईवी में dual tone interior theme, premium finish के साथ fresh seat upholstery, Tata logo वाला two spoke steering wheel, 10.25 inch की इंफोटेनमेंट स्क्रीन, 10.25 इंच का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और वहीं ये ईवी 10 से 80 परसेंट तक मात्र 56 मिनट्स में किसी भी 50 किलोवाट आवर के डीसी फास्ट चार्जर से चार्ज हो सकती है। वहीं इसमें वाटरप्रूफ बैटरी दी गई है जिस पर 8 साल या फिर एक लाख साठ हजार किलोमीटर तक की वारंटी दी गई है। रही बात इसमें मिलने वाले Colour Options की तो इसमें five dual tone Colour Options ग्राहकों को मिल जाते हैं। इसके अलावा लॉन्ग Range में तीन ट्रिम्स दिए गए हैं जो है एडवेंचर, एम्पावर्ड और एम्पावर्ड प्लस। वहीं बात करूं इसमें मिलने वाले Safety Features की तो ईवी पंच में six airbags, ABS, ESC, ESP, cruise control और 360 डिग्री कैमरा स्टैंडर्ड तौर पर मिल जाते हैं। तो गाइज ये थे Tata Punch EV के द्वारा Bharat NCAP में 5 Star Safety Rating हासिल करने के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good day.